तो दोस्तों अगर हम लोग बात करें ना तो अभी एक रीसेंट रिपोर्ट निकल कर आई है सीएमआर की तरफ से, और उसे देख के पता चलता है कि कितने सारे लोग थे जो कि ऑलरेडी PUBG Mobile को खेल रहे थे, लेकिन जैसे ही बैन बैन हुआ वो तो उसके बाद वो किन किन Mobile Games के ऊपर शिफ्ट हो चुके हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले लिस्ट में है Call of Duty Mobile. 67% जो लोग हैं वो Call of Duty Mobile के ऊपर शिफ्ट हुए हैं। इसके बाद Garena Free Fire 54%, Fortnite 36% और बैटल लैंड रॉयल 34%। अब कहने का मतलब ये कि एक आदमी अगर PUBG Mobile खेल रहा था और PUBG Mobile बैन हुआ तो दूसरे गेम्स में जो इंक्रीमेंट हुआ है गेम्स का वो हुआ है, यानी कि 64% जो प्लेयर्स होते हैं वो Call of Duty Mobile के अंदर बढ़े, 54% गरेना Free Fire में और फोर्टनाइट में और बैटल लैंड रॉयल्स में। और इसका मतलब ये भी है कि काफ़ी सारे ऐसे लोग थे जो कि PUBG Mobile बैन होने के बाद गरेना Free Fire भी खेल रहे हो, Call of Duty Mobile भी खेल रहे हैं। ये भी काफ़ी interesting रिपोर्ट है और हाल फिलहाल खबरें सुनने में आ रही है कि शायद इस हफ्ते या फिर कुछ दिनों के अंदर अंदर आपको अनाउंसमेंट देखने को मिल सकता है PUBG Mobile के कमबैक से रिलेटेड। जी हाँ, ये चीज़ आपको सुनने को मिल सकती है। मेरे को कुछ पता चली इन्फॉर्मेशन तो मैं आप लोगों के साथ बता रहा हूँ, शायद दिवाली तक इन्फॉर्मेशन आ जाए। लेकिन सिर्फ इतनी बात नहीं है, दिवाली वाले दिन आपको एक या दो इन्फॉर्मेशन और देखने को मिल सकती है, वो है फौजी गेम से रिलेटेड। जी हाँ, यानी कि PUBG Mobile तो बैन हो गया, शायद अनबैन की खबर सुनने को मिले या फिर आपको सुनने को खबर मिले फौजी गेम के मामले में, लेकिन ये भी काफ़ी interesting चीज़ होगी। खैर इसके बाद बात करते हैं हम व्हाट्सएप के मामले में, यानी कि जो व्हाट्सएप है ना उसके अंदर एक नया फीचर इंक्लूड किया गया है, ऑब्वियसली डिसअपेयरिंग मैसेज का, यानी कि ऑटो डिलीट का फीचर है। सात दिन के अंदर अंदर आप अगर आपका मैसेज भेजा तो वो ऑटोमेटिकली डिलीट हो सकता है, ये एक फीचर है। लेकिन इसके साथ एक और काफ़ी इंपॉर्टेंट फीचर है, वो है इसकी यूपीआई सर्विस को लेके। यस, 2018 में एन मतलब व्हाट्सएप के अंदर यूपीआई सर्विस हुई थी, लेकिन वो कुछ गाइडलाइंस को फॉलो नहीं कर रहे थे, इसलिए एनपीसीआई जो थी ऑर्गेनाइजेशन, उन्होंने व्हाट्सएप के अंदर जो पेमेंट होता है ना उसकी जो यूपीआई सर्विस होती है उसे रिवोक कर दिया था। उसके बाद से लेके अभी तक ये लोग कोशिश कर रहे थे। अभी जियो के अंदर फेसबुक ने इन्वेस्टमेंट करी और कुछ ही महीनों के अंदर हमें खबर मिल गई कि जो व्हाट्सएप है वो अब यूपीआई सर्विस को भी सपोर्ट करते हैं। यानी कि अभी के समय जो सर्विस है ना ये इनवाइट ओनली बेसिस पे ये ऑलरेडी रोल आउट हो चुकी है, यानी कि किसी के पास अगर व्हाट्सएप का यूपीआई है, अगर वो अगर आपको पैसे भेजता है या आपको रिक्वेस्ट करता है तो ही आपके में जो फीचर है ना तभी एक्टिवेट होगा। फिलहाल के समय में इस तरीके से चल रही है, थोड़े दिन वेट कर लो, सबके पास ये चीज़ आ जाएगी। लेकिन व्हाट्सएप के अंदर आपको पेमेंट सर्विस देखने को मिलने वाली है। और इसी के साथ ही बात करें मोटोरोला के फ़ोन के मामले में, तो मोटोरोला G 5G एक नया फ़ोन है जो कि आने वाला है। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये फ़ोन बी I certification में पकड़ा गया है, और इसका मतलब समझते हो क्या, इस महीने अगले महीने तक मोटोरोला का Moto G 5G smartphone India में लॉन्च होने वाला है। जी हाँ, स्नैपड्रैगन 750G आने वाला है, पाँच हज़ार एम एच की बैटरी होगी इसके अंदर। इसके अंदर आपको फुल एच डी का डिस्प्ले देखने को मिलेगा, I P S L C D वाला, और 20 वाट की टर्बो चार्जिंग के साथ सपोर्ट करेगा।
बेसिकली डिसेंट सा फ़ोन होने वाला है, मुझे कोई इतनी ज़्यादा हाई एक्सपेक्टेशन नहीं लग रही, लेकिन अगर इसकी कीमत 20-25 के अराउंड अगर ये फ़ोन अगर आता है काफ़ी अच्छी बाय हो सकता है, क्योंकि मोटोरोला के फ़ोन्स में खास बात रहती है उसका स्टॉक Android, वो उसकी काफ़ी अच्छी बात है। कमी सिर्फ कैमरा रहता है, कैमरा एक कमी है, लेकिन अगर वो इसमें सुधार दो, सेवन फिफ्टी जी जैसा प्रोसेसर अगर बीस हज़ार रुपये के प्राइस पॉइंट पे ले आए, एक बहुत ही अच्छी डील हो सकता है ये भी। खैर देखते आता है कि नहीं आता, लेकिन बी आई सर्टिफिकेशन में तो कुछ ना कुछ पकड़ा गया, देखने वाली बात होगी, काफ़ी interesting चीज़ होगी ये भी। और इसी के साथ ही कल बात करें तो Xiaomi ने अपना Mi Notebook 14 के Core i3 वाले वर्जन को लॉन्च कर दिया। पैंतीस हज़ार के हिसाब से मेरे को ठीक प्रोडक्ट लगा, लेकिन इससे अगर आप थोड़े से पैसे ज़्यादा दे सकते हो तो आपको Asus का VivoBook और HP के दो काफ़ी कमाल के लैपटॉप है, जिनमें आपको Ryzen 3 का three five zero zero U processor, five hundred twelve G B की एस एस डी और एट जी बी की रैम देखने को मिल सकती है। इसमें बात करें तो उसके अंदर आपको Core i3 देखने को मिलता है प्रोसेसर, जो कि टेन जनरेशन का यू सीरीज प्रोसेसर है, यानी कि लो वोल्टेज प्रोसेसर देखने को मिलता है। ये बेसिकली ई लर्निंग के लिए बनाया गया, तो बिल्ट इन वेबकैम भी देखने को मिलता है, लेकिन इसके अंदर आपको जो बैकलिट कीबोर्ड होता है वो देखने को नहीं मिल रहा है। साथ ही साथ इसके अंदर आपको एट जी बी रैम और two fifty six G B storage है। लेकिन एक बात बता देना चाहूँगा, अगर आपका बजट पैंतीस हज़ार से ऊपर जा ही नहीं सकता है, ये लैपटॉप बेस्ट है। इस पर कुछ ऑफर वॉफर लग के अगर थर्टी थ्री थर्टी टू का मिल जाए बेस्ट है, इससे अच्छी चीज़ हो नहीं सकता। लेकिन अगर आप पैंतीस हज़ार रुपये से ज़्यादा दे सकते हो, Asus में VivoBook काफ़ी अच्छी चॉइस है। इसके साथ ही HP का लैपटॉप 40 या 41 का आता है, लेकिन वो थोड़े महंगे हो जाते हैं। लेकिन हाँ, Ryzen के साथ एक अच्छे लैपटॉप्स मार्केट में अवेलेबल है, लेकिन उनके लिए आपको थोड़ा सा ज़्यादा पे करना पड़ सकता है, चार पाँच हज़ार रुपये। तो एक डील ब्रेकर चीज़ हो सकती है लोगों के लिए। तो ये बात मैंने आपको बता दी। इसके साथ ही बात कर तो 11 जनरेशन के प्रोसेसर वाले भी कुछ ऐसे लैपटॉप से एसर के सिर्फ सिक्सटी सिक्सटी सेवन थाउजेंड का आज अनाउंस कर दिया उन्होंने, मतलब लॉन्च हो गया, Flipkart में मिल रहा है ये फोन लैपटॉप है, काफ़ी बढ़िया लैपटॉप है, 11 जनरेशन प्रोसेसर के साथ आ रहे हैं। लेकिन फिर भी देखा जो Ryzen के प्रोसेसर है ना, उनकी बराबरी ये लोग अभी भी नहीं कर पा रहे इंटेल वाले। खैर ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ हो जाती है। और इसके साथ आप लोग को एक और बात बता देना चाहूँगा Xiaomi से रिलेटेड। Xiaomi से रिलेटेड एक बात यह है कि Xiaomi जो है ना वो टेलीफोटो जूम लेंस को इम्प्लीमेंट करने वाली है अपने मोबाइल के अंदर। जी हाँ, यानी कि टेलीफोटो लेंस के अंदर उन्होंने एक नए टाइप का एक लेंस सिस्टम डेवलप किया जिसके अंदर 300% ज़्यादा लाइट को कैप्चर कर सकता है। लेकिन इसके बावजूद उन्होंने भी जो इसके अंदर जो एफ की जो अपर्चर वैल्यू होती है ना वो नहीं बताया, बस इतना बताया कि 300% मोर लाइट ग्रैब करेगा। साथ ही साथ इसके अंदर आप जूम शॉट अच्छे तरीके से ले पाओगे और इसके अंदर जो कैमरा की जो परफॉर्मेंस होगी वो इंप्रूव होगी, 20% ज़्यादा बेटर क्लैरिटी देखने को मिलेगी, बेटर इमेज स्टेबलाइजेशन देखने को मिलेगा और भी काफ़ी कमाल कमाल के फीचर देखने को मिलेंगे। लेकिन ये जो फीचर है ना अभी के समय में प्रोटोटाइप फेज में, डेवलपमेंट फेज में, देखते हैं Xiaomi के किस फ़ोन में आता है। मेरे को लगता नहीं है कि Xiaomi के जिस फ़ोन में भी आएगा वो फ़ोन आपको इंडिया में देखने को मिलेगा। इंडिया में कहानी बिल्कुल ही अलग ही चल रही है। खैर वो सारी बातें अलग हो जाती है। इसके साथ ही फाइनली आप लोगों को इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा ARM कंपनी के बारे में।
ARM company के मामले में ये बात है कि ARM Cortex 78C जो कोर होता है वो उन्होंने अनाउंस किया है। उसकी स्पेशलिटी है कि ये लैपटॉप्स के लिए बनाया गया है। फिलहाल के लिए मैं आपको एक बात बता देना चाहता हूँ, एप्पल अपने मैकबुक्स लाने वाली ARM powered CPU होंगे, यानी कि एप्पल के खुद के बनाए हुए सिलिकॉन होंगे, और ARM भी इस रेस में आ चुकी है। और स्नैपड्रैगन भी आज के समय एक हाई एंड लैपटॉप के लिए प्रोसेसर डेवलप कर रही है। तीन मैकबुक्स आपको देखने को मिलेंगे, एयर वर्जन भी आने वाला है, प्रो वर्जन भी आने वाला है, और इनकी जो परफॉर्मेंस होगी करंट में मौजूद राइजन लैपटॉप और जो Core i7 वाले जो लैपटॉप्स होते हैं उनसे भी ज़्यादा होने वाली है। ये काफ़ी कमाल की चीज़ है, यानी कि एप्पल सिलिकॉन और ARM बेस्ड जो चिप्स जिनका भी डेवलपमेंट बहुत तेज़ी से चल रहे हैं ना, एक से डेढ़ साल के अंदर कहानी पूरी तरह से बदलने वाले। इवन मैं खुद सोच रहा हूँ, मैं अगर अपना अगला लैपटॉप जो भी लूँगा ना उसमें देखूँगा कि ARM based processor है कि नहीं। ये काफ़ी बोल्ड डिसीजन होने वाला है, लेकिन हो सकता है शायद एप्पल सिलिकॉन आपको यहाँ कहीं देखने को मिल जाए। खैर ये काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है, लेकिन मैं 78C के बारे में इन्फॉर्मेशन दे दी, डेडिकेटेड स्पेशल चिप बनाई है, लेकिन काफ़ी सारे लोगों का कहना था कि इसकी परफॉर्मेंस क्या कॉर्टेक्स X1 से ज़्यादा है कि कम है। 78C का ऑक्टा कोर के डिज़ाइन के अंदर उन्होंने डिज़ाइन किया है ऐसे, लेकिन बेसिकली बात यह है कि अगर 8 कोर के अंदर 78C का इंप्लीमेंटेशन किए जाते हैं ऑब्वियसली फास्ट होगा, लेकिन सिंगल कोर परफॉर्मेंस के बारे में बात करूँ तो कॉर्टेक्स X1 जो है वो आपको ज़्यादा परफॉर्मेंस निकाल कर देगा। खैर ये एक इन्फॉर्मेशन हो जाती है इसके मामले में। तो वेल आज के शो बस इतना ही। मालूम है थोड़ा सा छोटा हो गया क्योंकि अभी शूट कर रहा था, लाइट चली गई, उसके बाद दोबारा से रीशूट हुआ है, तो सॉरी फॉर that. कुछ दिन बाद से सब तरीके से करेंगे वीडियो। वैसे आप लोगों का अगर कोई कमेंट है ना, Tech रिलेटेड क्वेरीज है ना, वो ही नीचे पूछा करो, उसको पढ़ने में मज़ा आता है। फालतू की बकवास मत किया करो, उसमें मज़ा आता नहीं है इतना ज़्यादा। कोई Tech रिलेटेड इन्फॉर्मेशन होती है ना, लोगों को भी इन्फॉर्मेशन मिलती है नीचे, और, और लोगों की जो जनरल नॉलेज होती है ना वो भी बढ़ती है। तो एक रिक्वेस्ट है, कमेंट करो तो थोड़े Tech रिलेटेड किया करो, अब पढ़ने में भी मज़ा आएगा। तो खैर आज के इस video में बस इतना ही। अगर video अगर पसंद आए तो लाइक करना भूलना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you video देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट video के अंदर। Good bye.